असलाम अलेकुम गूद मॉनिंग और वेलकम टूगन अठोम। प्यूर्स आज फर्स्ट में है यानि दुनिया के मजदूरों, किसानों, महिनतकशों और गरीब अवाम का दिन। आज दुनिया भर में इंटरनेशनल लेबर डे मनाया जा रहा है। इसे वरकर्स दे के तौर पे भी जाना जाता है। इस साल की ठीम बहुत ही स्पेशल है। Children should not work in fields, but on dreams। यानि के बच्चों को फील्ड में काम नहीं करना चाहिए। फील्ड से मुराद खेतों में काम नहीं करना चाहिए। बच्चों को अपने खवाबों पे काम करना चाहिए। यानि कि बच्चों को जो लेबर फोर्स और वर्ट फोर्स का हिस्सा आज भी लोग बनाते हैं ये उनको थोड़ी सी आगाही देने के लिए और थोड़ा सा उनको गाइड करने के लिए और उनको मुताद करने के लिए कि ये वलब चीज है लेकिन दुनिया भर में गरीब मेनत को अपने हकुक के लिए आवाज उचाने की जिद्व जहद को खिराज तहसीन भी देश किया जाता है आज के दिन उसके साथ साथ अवेरनस भी दी जाती है कि मजदूरों के हकुक क्या है जब हम लेबर डे की बात करते हैं तो उस लेबर डे के अंडर कौन कौन से लोग शिकागों में एक अजीम जो एक तहरीक स्टार्ट की गई थी तो उनके जो शोदा हैं उनको एक खिराज तहसीन पेश करने का भी तरीक्का है अब हुआ क्या था 1886 को अमेरिका के शेहर शिकागो में मजदूरों के जानब से अपने हकुक से रिलेटेड एक मुहिं स्टार्ट हुई एक उन्होंने कैंपेइन स्टार्ट की खर ये जब तहरीक स्टार्ट हुई तो जब ये लोग सब जमा हुए साथ तो बेसिकली उनकी डिमांड वे थी कि कि वह हमें इंसानों की तरह ट्रीट करें हमारे भी बेसिक हुक है आड़ घंटे हमें काम करना चाहिए ये जो आप हमें बारा बारा 24-24 घंटे काम कराते हैं ये जियाती है तो इस तोरा पुलीस की फाइरिंग के वज़ा से बहुत से लोग जो है वो शहीद हो गए थे इन म इसमे को मनाया जाता है तो अगर हम गौर करें तो हमारे इद कि कोई ना कोई शक्स ऐसा जरूर होता है जो लेबर फोर्स या वर्क फोर्स का हिस्सा होता है हम उनके साथ किस तरह पेश आते हैं ये बड़ा इंपॉर्टन्ट एलिमन्ट है गर्मन्ट, एंजियो, प्राइव निलने चाहिए, इन सब चीजों पर काम हो रहा है लेकिन हमारा रद्य अमल क्या है, हमारा भीजियर क्या है ये बड़ा इंपॉर्टन्ट एलिमन्ट है, कल जब मैं सोच रही थी कि आच लिपटेस से लिवे कि बात शीप करनी है तो क्या इसी बात है जो मुझे पॉइंट करनी चाहिए, तो हमें अपने रवये को ठीक करना है, ये बड़ा एक ज़रूरी एलिमन्ट है, हम डिप्रेंट फोरूमस पर बाते भी करते हैं, एस्बुक पर भी लिखते हैं, सोचल मीडिया पर भी कॉमेंट करते हैं, कि ये होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, वैसा होना लेकिन हम पर करते क्या हैं, क्या हमारे घर में जो काम करने वाले अफ़ाद हैं, हम उनका ख्याल रखते हैं, हम अपने साथ को रिस्पेक्ट देते हैं, उनको हम सुख दुख में तो ये एक्सपेक्ट करते हैं, कि सारा एफ़र्ट होगी करें, खाना भी बनाएं, जपाई लेकिन, क्या हम उनके हुकुक का ख्याल रखते हैं, क्या हम उनको इतनी तनकाद देते हैं, जो मिलिमम है और उससे ज्यादा, अगर कभी उनको कोई problem हो या कोई जरूरत हो तो क्या हम आगे बढ़के उनको help करते हैं ये बहुत important elements है हम हकुक अला का तो बहुत ख्याल रखते हैं लेकिन हकुक अला का एक बहुत important element है मज़़ूर का पसीना सूखने से पहले उसको उसके उस मेहनत के पैसे हम आफ़ा मिल जाना चाहिए लेकिन क्या हम देते हैं ये बहुत important element है घर में कभी कोई problem होती है कोई issue होता है मैंने देखा है कि सबसे पहले तो घर में काम करने वाला staff होता है उनको कहा जाता है कि इस महीने तंखा जरा लेट मिलेगी मुझे बहुत अफसोस हुआ एक दिन मैं कहुंपे बैठी हुई थी तो मेरी जानने वाली है बखर अब उनसे मैंने महिया भी छोड़ दे कि उनका मुझे बहेवियर उनकी वाते इतनी अजीब लगी जबके मैंने समझाने की कोशिश की हुआ ये कि उनके घर में काम गरते थे शोफर थे उननों अन्दै पैगाम लिग जबा है कि मैंने बाजी से बात करनी है उन्हेंने का मेरे मेमान आया मैं मेरे बात मुझे अभी प्लीज मिलने मैं माँ पे बैठी हुए है अपने फोन से खेलना शुरू होगी ताकि मैं उनकी बात में ना भूलू उस शक्स में घूम के ये कहा के बाजी मेरी अम्मी की बहुत जादा तब्यात खराब है और डॉक्टर ने का है कि उनके दिल का उपरेशन होना है हम गराएंगे तो गर्वनन्ट होस्पिटल से ही लेकिन खर्टा उपर से बहुत जाता होगा तो मेरी तन्हाद मुझे एक अडवांस में देदें उसमें सिरफ इतनी बात कही तो वो खातून चीखना शुरू हो गई जा लगता है पैसे दर्खपों पहुकते हैं मेरे अलेडि इतने खर्चे हो रहे हैं देखा है कि आजकल मुल्क है लाग क्या हो ती कोई बोसी कोई बोसी कोई इतना शर्मिंदा था कि उसमें पैरों से अपनी नजरे नहीं उठाएं अब मैं उनको देख रही हूँ और बुझे भी घुसा चाड़ा तो मैंने फिर अरदीनी अवाद में गा मैंने का जरा आराम से बात करो उनकी अम्मी की तब्यात खराब है तो तुम चुप करो अच्छा मैंगी चुप हो गई मैंने का अब मैं क्या बोनी फिर वो शक बाहर गया तो उसके बाद मैंने उससे बात की मैंने का देखो यह जयात्ती है अगर वो बंदा एक साड़ी मांग रहा है तो उसको देखो यह कि मेरे पास नहीं है पैसे तुमारे पास चाट चुप देदो जो नहीं सोचा दिल में के बायद मित जोंगी तो कुछ पकरा जोंगी लेकिन उधर ही बैठे हुए उस पिर बाद उनका बेटा भागता हुआ अंदर आया और उसने का ममा ममा मेरे फ्रेंड्स आ रहे हैं तो प्लीज पीजा मंगा दे उस खातून में मेरे सामने व्यूर्स कोई 10 या 12,000 रुपए का ओर्डर दिया फोन पे अगर आपके पास 10-12,000 रुपए हैं बच्चों के लिए पीजा मंगाने के लिए तो आपके पास इतने पैसे नहीं है कि एक बंड़ा अपने मूझ से कह रहे है मेरे अमी शकल से पता चाल रहा है और अगर वो फॉर एक्ज जूते पैनेंगे मंगी मंगी चीजीशनेगे लیکिन हमारे घर में जो लोग काम करते हैं उनकी झार रिस्क्त नहीं करेंगे उनका ख्याल नहीं ही रखेंगे तो बात ये है कि आज के दिन हमने अपने आप की तरफ भी देखना है और ये अंडिस्ट्रेंट करना है कि हम क्या अपने इजगेद के लोगों के मसायल को सॉल्स करते हैं अगर हमारे घर में काम करने वाला कोई शक्त बिवार हो जाता है तो क्या हम खुद अस्पतार लेके जाते हैं कहते हैं कि अपनी तनहा में से कैसे पूरे करो जब तक वो एंटी बॉर्टे खरीदेंगे और बाकी दवाईयां खरीदेंगे मतलब चार पांट से सार को ऐसी खर्च हो जाते हैं जिए तो बात सिरफ इतनी है कि हमें अगर हमें अल्ला गाला ने साहिद है इसके बनाया तो हमारे उपर भी उप्षिनेदारी पकती है कि हमने लोगों का ख्याल रखना है जो लोग काम करते हैं उनको ब्रेक भी देनी है 24 खंटे काम नहीं कराना 8-10 खंटे से ज्यादा ज्याती है कि आप किसी बंदे को बगाएं अगर वो लगड़े के लिए आराम करना चाहते हैं तो आराम करने दे ऐसे लोग भी हैं कि जिनके घर में लोग काम करे होते हैं या जिनके आफिस में वर्कर्ज होते हैं उनका नहीं भी काम होता तो वो बिलावजा कि उनको काम दे देते हैं दो दिन पहले अल्मारियां साथ थी तो फिर कहा कि अल्मारियां साथ करो जबके कोई जरूरत नहीं थी लेकिन सिरफ इसलिए एक आग युपर दूसरे को टॉर्चर करना है और उसको बिजी रखना है मैंने लोगों के मुझ से ये बाते सुनिये भी और इनको बिजी रखना है जाई ये फारग रहते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो ये आपको किसी ने उनकी जिन्दगी की पुलीस बना दिया है कि वो जो करेंगे जैसे करेंगे आपने उसके उपर कॉमेट करना है ऐसे लोग भी हैं जो बढ़तन लेदा कर देते हैं तो उस फातून ने कहा कि मैं तुम्हें सारा बुलाया करूंगी मैं का बाजी मेरा बुल बुला ले ने ये मुझे नहीं याद रहेगा मैं सारा बुलाओंगी तो तब नाम ही बजल दिया युश ये बहुत अनसेर चीजें हैं और हमें अपने आप को ठीक करना है अपनी इस्लाह करनी है इंसानियत तिरफ रिश्टदारों दोस्तों और जानने वालों की a कर बॉसिस की तरुफ नहीं होती इंसानियत हर इंसान के लिए होनी चाहिए हमारे अंदर लिहाज और एसास हर शक्स के लिए होना चाहिए हर इंसान का बुनियादी हख है कि वो अपनी जिंदगी को इस भरपूर खुशाल अंदाज में गुजारे हर इंसान का हख है कि उसके सर पे छट हो उसके लिए खाना हो वो अपने बच्चों को तालीम दे सके और अगर वो बिमार हो तो इसको प्रॉपर मेडिकल एटेंशन मिल सके और अगर आपके घर में कोई काम करता है या आपके दफ्तर में कोई जॉब करता है या आपकी फैक्सरी में कोई मज़़ूर है तो हमें इस चीज का खयाल करना चाहिए देखें वीवर्स याद रखिएगा जो इनसान इतना मजबूर हो जाए कि उसकी उलाद खुदा नखास्ता बीवी शोहर बच्चे फैमिली का कोई भी मेंबर इतना बिमार हो जाए कि आखरी सांसों पे हो और मसला सरफ पैसों का है तो अपनों की जान बचाने के लिवीवर्स कोई कुछ भी कर सकता है तो मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि लोगों को मुझबूर ना किया करें कि वो उस जगा पे आएं कि वो कुछ गलत कदम उठाले अपने अंदर की इंसानियत को जगाएं हकूक अला और हकूक अलबाद दोनों को साथ लेंके चले हम मज़़ूरों के हकूक का खयाल किस तरह रख सकते हैं हम मज़़ूरों के हकूक का किस तरह खयाल रख सकते हैं यह हमारा आज का सवाल है प्रोज मैं इस टॉपिक के बारे में इसलिए बहुत इमोशनल हो जाती हूँ क्योंकि मैं अपने इर्द इर्द बहुत ज्यादा अनफेरनस देखती हूँ मैंने अपनी भी बहुत इसलाह की है वक्त के साथ शायद क्योंकि मैं कैनिडा उनिवर्स्टी पढ़ने के लिए गई और वहां पर मैंने लोगों का रवया देखा, एक्ट्टूद देखा, कुछ चेंज वहां पर आया फिर जब यहां पर आई अपने इर्द इर्द का महौल देखा मैंने भी अपने आपको अभी बहुत ज्यादा चेंज करना है और अपने आपको एक अच्छा इंसान बनाना है तो आप लोग भी कोशिश करें कि अपने आपको जितना ज्यादा इंप्रूफ कर सकते हैं, करें ताके आपके इर्द के लोग खुशियों से और पॉजिटिव तरीके से अपनी जिंदगी को जा रहे हैं और आपको दुआएं दे, दुआओं से बढ़के कोई तोफा नहीं होता 042-992-00628 पे आप कॉल कर सकते हैं, mj at ptv.com.pk पे एमेल कर सकते हैं अगर आपने ट्विटर और इंस्टरग्राम पे जॉइन करना है तो जुग्वर्ट के तौर पे लिखें तो आप मुझे जॉइन कर सकते हैं अगर लाइब स्रीमिंगे थू प्रोग्रम देखना है तो www.ptv.com.pk पे जाएं, ptv.com.pk पे प्लिक करें और प्लिक करें आपे बढ़ते हैं वीवर्ट आज हमारे साथ one of my favorite people, one of my favorite painter and personality मुहमद जाहिद है, जाहिद भाई ने आज हमें जॉइन किया है, सलाम अलेकूं मुहालेकूं, सलाम अलेकूं मुहालेकूं, जाहिद बात हो रही है, आप क्या कहना चाहेंगे मजदूरों के हुकुक के बारे में जनरली आपकी क्या राए है देखें बहुत अच्छी बाते हैं मैंने सारी सुनी हैं, मजदूर देखें वो काम करते हैं जो हम खुद नहीं कर सकते हैं अगर हम उत कार सकते हों तो फिर हमें जुरूरती नहीं होती हैं तो हमें उनका इतना ह्या रखना चाहिए जितना हम अपनी इसात का रखें क्योंके वो काम हम पहरी ही सकते हैं जैसे एक बिल्डिंग है उसके जिए किसने मुदूर लगते हैं जिसमें हम सुकूम से रात को सोते जिए अगर अप की एंडर में हैं गिर हम उसको पैद करके नहीं है अकर उसने छुटी बिरेनी होती है कभी जाएत बाहिए दिल क्याता है कि बस् रिलैक्स करेगे अगर अगला आपको कह रहा है कि बाजी मुझे शॉपिंग करने जाना है आप कल मैं चली जाओ हाँ बेटा चले जाओ क्यों नहीं क्या मिल जाएगा लोगों को टॉर्चर करके और उनको कबजा करके मुझे लगता है कि हमारी जिंदगी के जो दे टुडे फ्रस्टेशन और इरिटेशन होती हैं हम उन लोगों पर निकालते हैं जो कुछ बोल नहीं सकते हैं बिल्कुल ऐसे जैसे चुटी का नाम आएगा कलते हैं कि हमारे गेस्ट आ रहे हम नहीं जाता है वह बहुंद हो जाएगा अब मजदूर जो है ना मेरे हाल से सबसे ज्यादा उसका हाक रखना चाहिए क्योंकि एक उसको टाइम पर दे क्योंकि उसका और सोर्साफ इंकर कोई नहीं होता है ठीक है तो ताकि वो आपने बच्चों का आजए कि मैं मतरब फैमिली फैमिली भी इसी आए जो जनेरेशन पुट जनेरेशन चाहिए सिर्फ लेबर वे जैसे बटा बे मुदूर काम करते हैं उनका तब कलीम से भी कोई ता लगने है बल्कुम अब चोट शोट इतने बच्चे देख्यों हैं मतर वह भी काम कर रहे हैं और सुपर टायम करते हैं इसी लिए इस साल की थीम व्यूर्ड यह है कि बच्चों को ख़गा प्लीज एबर फोर से निकाल की स्कूल में डालें तो दोग अपने बच्चों को क्यों डालते हैं स्राई क्यूंकह उनके पास rein यह राग है तक यह काम करते हैं। और रहे की टाइम ही तुफ होती है। अगर आग जून, जॉलाई के महीना में इनको देखे हैं। जहां पर बटी होती है। आग लगी होती है। तो आप अपना ये काम करें। जी हाँ भी ओए। आगे चलते हैं। मैजबीन हमारे साथ हैं अच सलाम अलेकुम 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 असलाम कैसी है जुगन? बिल्कुल ठीक मैजबीन ये बताइए कि आज हम बात करें लेबर जे रेलेटेड़ आप क्या आइज करना चाहेंगे? चुकन के खुश इखलाकी से पेश आएं उनके साथ और उनका एहसास करना सिखें चले जो आपने उनसे कमिटमेंट की है पे की वो तो आप दे रहे हो अगर आप से सो दो सुरुपया उपर दे दोगे कि अपने बच्चों के लिए फूट ले जो तो कितना खुश होंगे और वीवज मैं पता एक सच क्या करती हूं कि घर में अगर मैं कोई चीज आई है जैसे किसी ने किन्नू की पेटी भेच ती तो मैंने का तुम लोग आप लोग सारे खालो दो चार चोड़ने ना कि भाई का लेंगे हम्जा काने का लेंगे और आप लोग पता है क्यों हल जो फूशने तो कि या खाना है जब गया किसी नेन पीजना कहना हुता है कभी किसीने क्रिपी चिकन वाला बर्गर कहाना होता है तो यह ज़सरें चीज़ें वांस एज़िए कर टेर तो ऑगर कोशिश करनी चाहिए कि हम उधर भी एक एफ़र्ट करें और बैसे ना करतें आ जुकर आज आते हैं अपने हाँ के मेंग्यों की तरहीं? जुकर आज हम बना रहे हैं अफगानी प्लाव और उसके साथ एक हम जो मिठा बना रहे हैं उसमें बनाएंगे चॉकलेट चिप ट्राइफल वेरी नाइस तो अफगानी प्लाव बनाने के लिए हमें जो चीजें चाहिएं उसमें हम लेंगे मुर्खा गोश्टे किलो हैं चावल एक किलो प्याज एक अदत नमक अस्पे जाइका ताली मिच आधी चाय का चंबच है, गरमसाला एक खाने का चंबच, दीरा एक चंबच, इलाइची पांच अदत, किश्मेश 50 ग्राम बदाम 50 ग्राम है, गाजर एक अदत और तेल पीन खाने के चंबच है जुकर इसको बेसिकली बनाते हैं दुम्बे के गोश्ट के साथ और होल चिकन के साथ भी हम इसको बना सकते हैं उसको फिर यह होगा कि पहले मेरिनेट करेंगे और उसको थोड़ी देर मेरिनेट करेंगे और उसको थोड़ी देर मेरिनेट करके फ्राइ करके तो फिर उसको जो नहीं होता। जैसे चिकन गल जाएगा उसके बाद हम इसमें स्टॉप शामिल करेंगे यकनीda पानियाग शामिल करेंगे। जैसे लुरी मिर्चे अजय को दंगा देगे। नहीं हैंदाएगे। उसके बाद आपने दम लगाय और गरम रायते और सालड के साथ साथ उसके बाद जो हम सेकंड डेसर बना रहे है चॉकले चिप ट्राइफल वह है उसमें दूर हम लेंगे तीन कप उसमें कस्टर पॉडर है तीन खाने के चमच चीनी चार खाने के चमच हैं चॉकलेट कुकी स् सबसे पहले आपने सर्विंग गॉल में जो है के लिए की लिए की उसको हम दूद के साथ माइस करेंगे ऐसे नहीं चुड़ेंगे उसके बाद कस्टड बनाएंगे दूद को गरम किया उसमें चीनी शामिल की और कस्टड के साथ हमने उसको जो भी आपको फ्लेवर पसान दो आप चॉकलेट नहीं लेना वर्ना वो फिर सारे कलर सेम हो जाएंगे आप में वनीला लेने बेसिकली उस तरह तेज भी अच्छा आएगा और कलर भी अच्छा होता है आप ने वह कस्टड बनाया उसके बाद जो हमने चॉकलेट कुकिस क्रम्स है उसकी लियर इस पे करनी है थोड़े से चॉकलेट चिप की करेंगे उसके बाद क्रीम के लियर करेंगे उसके बाद सेम ऐसे ही हम सेकेंड लियर करेंगे और लाग पे जो हम इसे गार्णिश करेंगे उसमें चॉकलेट चिप सूपर आजेंगे और इसके इलाबा ये जो कुकी क्रम्ग है और क्रीम इसक तो आज हम Tribute पेश करेंगे International Labor Day से रेलेटिट लेबर को उसे देखते वे आपको information देते वे ब्रेट में जाएंगे. Welcome back viewers, अब वक्त है आपके favorite part of the program का, which is the question of the week. Question of the week, अगर आपने सही जवाब दिया, तो आप हमें Lucky Draw का हिस्सा बनेंगे, Lucky Draw का हिस्सा बनेंगे, तो Lucky Draw होगा on Friday. Friday को हम announce करेंगे Lucky Winner of this Royal Fan Pedestor Fan. तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप इस Lucky Draw का हिस्सा बनें, तो आपने हमारे सवाल का जवाब देना है. Royal Fan का ये Pedestor Fan जीतने के लिए Question of the Week मैं आप इसा चेर करूँगी, आप इसका जवाब इनबॉक्स करेंगे हमें Facebook पे. तो इसका जो आज का हमारा जो Question of the Week जो है वो ये है, बलोचिस्तान का दारोल हकूमत कौन सा शहर है? सकर, कोटा, जैकुबबाद और कबादर. Three Viewers, Welcome. इस वक्त हमारे साथ एक बहुत सी यूनीक और टैलेंटिड इंडिविच्वल है. आप एक हैंड राइटिंग एक्सपर्ट हैं. और आप लोगों की हैंड राइटिंग को देखके उनकी परस्नालिटी के बारे में पता जेते हैं. अब ये चीज़ तो बड़ी इंट इसका चाहिए ये जाना बहुत सुरूरी है. हमारे साथ मुहमद आशासम अलेकुम. अरेकुसलाम एक बताईए के ये हैंड राइटिंग, मतलब आपका इसकर परधान कैसे हुआ, के हैंड राइटिंग को पढ़ें आपका इंटरिस्ट कैसे पाईटिंग को पढ़ें आपक इसके न फ़र्ट करनी है, इसके ने छीड लिखा इसे ने लिखा तो अनमे ये बताया कि ये ठीक से मैं टेक्थ करूं गुरा लेकिर इस मज़ने लिखा है, ये बहुत वहुआ है ये बहुत सॉलिड और रीजञेंबल है। मैं बड़ा हिरान हुआ कि यह कैसे हैं। तो साथ के उनके बेटा बैठा था तो वो मिझे बताने लगा कि ने यह जो पॉइंट में लिखा है ना इसे ही पता चलता है कि यह साथ की किसी वाक अपने पुज़ज़़ जिए हो जाती है। मैं बड़ा हरान हुआ कि एक यह बता रहा है दूसरा इमझे यह बता रहा है फिर कोछ लिए बाद उनके और साथ के साथ में ने कुछ दें गुज़़ए पिर मुने दिक्शन किया करता था कुछ मैंने चीखा और उसको मैंने पर आगे चलता चलता को उसमें हैल्थ में कि यह तो मैं देख लेता हूं कि यह साथ यह हैं लेकिन उसको फेवर क्या दे सकता हूं तो अब बड़ी यूटफुल चीज है अब अगर परस्नालिटी के बार में बता भी दिया तो तो मैं उसमें ते यह देखा कि मैं लोगों को कैसे फिवर दूँ मैं इसको फर्मोट कि मैंने यह देखा कि मैं आप मुझे बता दे एक राइटिंग दें, मैं उसे कहूँगा कि यह आपके परस्नेलिटी है, यह इसकी लिमिकेशन्स है, यह क्वालिटी दें, इन को पॉलिश करें और इनको जो है इसको आप रिमूव करें, फिर इससे बढ़ा कर मैं यह बताऊंग इन को पॉलिश कैसे करना है और इनको रिमूव कैसे करना है, वो सुलूशन भी ले जाओंगा, और कुछ हद तक अगर उसको हैट में इस्यू आया तो थोड़ा को बहुत करता हूं लेकिन नहीं करता है, यह बहुत तेज हैं, वहां तक नहीं पहुंचा चाहता है, बिलकु मेरे बारे मेरे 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 तो अब यह बताइए आपको कुछ काड्स हमने दिये हैं जिनके उपर डिफरेंट लोगों के राइटिंग लिखी होई हैं लेकिन उस्ते पहले जरा मैं भी तो टेस्ट कर लो ना तो मैंने यह लिखा है साथ के लिए पेपर के लिए एक लाइब आपको गाइड करें यह पूरी प्रोसेस करने का रीजन यह है कि आप लोग हमेशा कहते हैं कि जो डिफरेंट और जो उनीक टैलेंट्स है लोगों में उनको एक जो हम सामने भी लेके आए और उसके साथ-साथ आपको एक गाइडन्स भी दें आजब अगर थोड़ा साथ आप मैंने विवेज लिखा है we must respect human rights क्योंकि आज international labor day है मैंने सुचा उससे related ही एक line लिख देती हूं तब तक अब अब हमें आतिव भाई इस तीज से related guide करेंगे कि actually very interesting यह एक line है अगर आप छोचें viewers कि किसी की handwriting से आप यह जान ले इवन यह जान ले किए health issues क्या है बट obviously यह understand करके सीख के बंदा आगे चलता है यह नहीं कि कोई भी बंदा डिसाइड करें के हम यह कर रहे हैं इसलिए हम आपको दिखाएंगे on-air के आशिपा exactly करते हैं जी इसमें पहला point जो में गोड़ने हैं वो यह है कि आप 99 second में decision करती है quick service यह नहीं है कि आप किसी जागा पर भी किसी फाइंट पर रोख जाएंगे अब foreign yes or no यह एक बहुत अच्छी quality होती है सबसे ज्यादा जो issues आते हैं वो decision पर होते हैं जो अच्छा decision maker होगा कोई obviously एक अच्छी force को अच्छी team को आगे लेकर जा सकता है decision आपके जो है लेकिन इसमें एक चीजिए देखी जाती है यहारे किरी नहीं होता इस स्टेज सक पहुंचने के लिए हर बंदा कोई decision करने शुरू जाएगा तो खलत भी करना जारा जाएगा उससे पहले वह स्टारा homework का आपको होता है उसके बाद आप स्टेज पर पहुंचने को हो फिर रुखना नहीं है और यह वो लोग होते हैं जब बंदा executive approach सक पहुंच जाता है उसके बाद यह प्रोजिशन बंदा की आ जाती है कि अगर आप किसी एका slip हो जाती है माइनर सी तो आप कैसे damn care next stress चाही फिर मैं प्रेंट कर लूँगी clear कर लूँगी कुछ लोग उससे मायूस हो जाते है मायूस आई एक चीज अटेम्ट की दूसरी की fail हुआ second time fail हुआ third time मायूस होकर बैठ गया आप में वो नहीं है आप ल तो जब इस पेज़ पर पॉइंट है तो उसका मायूस है नाकामिय भी उसका कुछ बिदार डी सकती है यह फिर वहां पर उस पीफ पे हैं आप और दूसरी चीज है यह बड़ी हो कि क्या बनूगी अच्छा आपको लॉस्ट नहीं हो सकता आप किसी चीज को अंडरेस्टिम क्योंकि एक गजो बंदे की कामी होती है वह भी एक फ्रवार कर लेती है ज़र मैं यह को यह हर एक को सवार कर लेती है तूसरे जवर मैं यह नहीं को उन्च मैं भी अप्रसम नजी थाम नहीं आप इलिए आपे और आप मेंत अज passions meant in अनिके से आपके सब्सक्राइब आप Gelएए आपके तो आंगे खुखी युजए जो ओक आगे चलते हैं और से कंपीद कर दी तो जो पे Przyजब उसे नहीं रखती को इसको बलके constructive रहती हैं कि तो ठीक है जब मुझे बता दिया अच्छा दिया अगर मुझ में यह थी तो मैं ठीक करूंगे अगर नहीं है तो चलो damn prayer आप जाने आपका काम जाने उसमें आपनी बसाना था मैंने यह करना था और आपने बता देवाना लोगों ने मुझे फोन करना शुरू करते हैं कि हमारे लिए प्रीज दौा किया करें आपको आप सुचने का टाइम ही नहीं मिलता आपको तो उस वक्त आप महूली सी educate करती हैं लेकिन उसके बाद जब आप आप सुचती है कि जो मैंने काम किया ता आपको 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 आपक आपने खुद तो कहा था कि इंग्रही नहीं बोलनी मैं तर पड़ी मुश के दिए अच्छार पर आप दोरे लिए अगी situation है ना अजबाई बड़े-बड़े words आपने यूज कर लिए ना अच्छा तो किसी से impress नहीं मेरी personality है मैं बेल को ठीक होते ना उसको देखा और होगे यह मैं इसको देखा और मैं इसको देखा और मैं इसके कपड़ों दो आपने वैसे अभी तर से भी बताया अच्छी सारी थी वहीं करेक्ट बताई अच्छा थैंक्यू और इसमें थे हैं अच्छा बद चीक है आपकी जो बहुत थे स्पीड भी नहीं चलती हैं और स्रोग भी चलती हैं समूत समूत चलती हैं इसलिए ऐसे लोग जोते हैं इनको डिसीव कर सकता और यह किसी को डिसीव करते हैं नहीं यह लाइन से हटते हैं नहीं किसी को लाइन से आने रहते हैं अपने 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 रस्ते जिसने भी लिखा है, कि ज्यादा भाहिम पन्जाब में कैसे शुरू करों, कि ज्यादा information क्लेक्ष किये बगहर ज्यादा ट्रस्ट कर लेना, यह लिए, अलाट अफ information collection के बाद ज्यादा ट्रस्ट कर रहाता है, वो तो बहुत अच्छा होता है, उसमें डाज नहीं हो सकती, लाएं, इसके तोड़ा साँ कम है, कान का गच्छा भी ऐसे लोगों को कहते है तो लाएं, आप अब आपको तुए चार बाते पाँ यहां बयान कर जाता हूं कुछ लोंको बड़े-बड़े-बशचा था, पुछ लोगा बधा क्वुटेटे एं बहुत अच्छा होगा, न तो यह वो लोग हैं. Second thing जी है कि यह technical भी है. इनकी दिमार को ब्रेन को ज्यादा सज्धार ज्यादा ज्यूज़ करने के कोशिए करते हैं. यह इसको भाई आप पैसे डिफाइन कर सकता हूं. कि technical issues को maximum approach करने के कोशिए करते हैं. अच्छा. सिंपल की बजाय. और जब कुछी स्काम पर फार्म कर रहते हैं तो इसको प्रापरली एक्स्पैन भी करते हैं. कि मैंने यह प्रोजेक्ट कर लिया था, यह टॉक्स मैंने कर लिया है. तो कैसे की है? मैंने मेरा क्याल होता है कि खुद से इंफर्म करने के बज़े, तो इसको अच्छी दुनिया खुद देख लेती है. कि जो डिलिवर हो चुका है यह फीव हो गया. Next question. अब जिए कैसे ने लिखा का I hate you all, इसको हम भी hate करते हैं. I hate you all इसको हम भी hate करते हैं. इसको हम भी hate करते हैं जी. अब हमारे पास इतरह हैं फारेश्टाइम है कि हम लोगों को hate करें सर? Most say all the. इना में क्या लिखना है? और चमकती चीज़ सोना नहीं होती. इनको लीर करने का चौक भी है और लीर करना भी जानते हैं. इनको लीडिंग क्वालिटी जिन में लीडिंग क्वालिटी प्रॉपर पाई जाती हैं. और इसके इनको भी माइनस पाइंट यह होता है कि अब एक चीज़ को पकड़ लेंगे तो उसको बहुत डिटेर तक ले जाएंगे. लगीर के फकीर? लगीर के फकीर? इनको लीडिंग का शौक है लेकिन इनका और इनकी अप्रोच जो है वो पॉइंट तो पॉइंट भी है और आंडी होल भी है. पॉइंट यह इनकी स्पेशल्टी है, अला कि होता ही है कि जो लीडिंग करते हैं वो आंडी होल अप्रोच उनकी होती है, एक सिस्टम को आंडी होल देखा और ओके कर दिया पर छीक है. और बाद रोकर से इसे पॉइंट पॉइंट देखते हैं, इस चोट चोट पॉइंट पॉइंट पे देखते हैं वो आंडी होल देखने का ताइम यह नहीं मिलता, यह दोना चीज़े देख सकते हैं. यहां पर ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद अब वापस आएंगे, तो हमरे यह हमारे साथ ही होंगे, अगर आपने भी कोई चीज़ लिख, अच्छा आप लिख की कैसे आप भेजेंगे, चले, नेक्स तरफ जो हम इनको बलाएंगे, पिक्चर भेजने बेशक हमे अपने सोशल मीडिया पर वाटसाप करते, मगर अपने हाथ से लिख के देजिएगा, वाटसाप करते तो हम कोशिश करेंगे, कि हम इनसे आपके परस्नालिटी की एक तक चले, आफ्टर ब्रेक वेल्कम बैक सिन दे ब्रेक वीवर्ज, मुहमद आसिफ मजोका हमारे साथ हैं, आप हैंड़्राइटिंग एक्सपर हैं, लोगों की हैंड़्राइटिंग देखके उनकी परस्नालिटी के बारे में बताते हैं, और फिर फ़र्दर गाइड करते हैं, कि वो ऐसा क्या कर सकते ह अपनी परस्नालिटी के साथ, कौन सी ऐसी आदते हैं जिनके उपर काम करें, ताके वो अपनी जिन्दगी में जादा कामयाग हो सके, ऐसे भी तो होता है न, हैसे कुछ लोग ऐसे अपनी तरफ से सारी मेनित कर रहे होते हैं, लेकिन कामयाब भी कि पहली सेड़ी में नी अगर अगर एक दफ अपीर होता है, तो हो कहता है कि मैं कलियर नहीं कर पाया, इंट्रिव कलियर नहीं हो सका, तो मैं उसे बताऊंगा भाई जेन्टल मेर कहां से आप से लिप हुए हैं, वो तो लेख देंगे ये पॉइंगे आप में माइनस थे, लेकिन ये हुए क्यों य ये बहुत रेर है, शायद आप उन्डी बन हे जो राइसिंग से परसनालिटी बताते ते हैं, वे हैंन राइसिंग एक्पर्ट हैं, लेकिन जो आप कर रहे हैं, डोँन थिंक और कोई कर रहा हैं, कुछ पी बीनी और रहा है, मैंने अभी का सुना इतने एकश्चे से मौनिं के निए मेरे पास पिरह पैले मोचे पहले पहले कि रूशन यह होता है कि मेने परशनलिटी के बारे में एड ही ऊको मेरेड थे कि मैं बता रहा हुआ हूँ आपके बारे में आपके बारे में आग Skillshare आख कि पटा दिया अगर आपको पाता चला कि बढ़ा है पोड़ी के दो पोशने करता हूं एक साफ़वीर एक हाड़ एक ब्रेन और एक दूसर फर्डेंग और अगर आपकी ट्रेनिंग वह प्रेनिका कमी नहीं हैं प्रेंट ठीक है तो जब भी आपको मिलेगी आप उसको वाइल कर जाएंगी और अगर ट्रेनिक और ट्यूनें में क इसमें आफ नाकामी का सबसे बड़ा अवाग यह हैं, ए मिर बदोग आते हैं कि हम नकाम हो रहे हैं, होता है यह जो भी आप काम करें, जिस जिस लाइन पर भी जाना चाहें, पहले उस रंग में ढ़ल जाएं, फिर काम करें. मैं हमेशा आजरेख जाते हैं तो पहले भीजिसमेन के साथ उनके रंग में ढ़न जाएं तो फिर भीजिस चुरू करें वह असल में हम बिजिसमेन तो बनना चाहते हैं लेकिन विजिसमें ना चलते वे देखा होता है जो इंसान PN के लेवल पे काम करके C वो बनता है ना उस इंसान को एक एक चीज का पता होता है यानि कि जब उसमें उस चीज के उपर एड्मिनिस्टेशन करनी होती है, उसे रंग करना होता है, वो अंडिस्टेंड करता है लेकिन पानी की तरह होना है, हर रंग में ढलना सीखना है वरना आगे ली बढ़ भाई है अजसर सर्माइश बड़ी दोर की आरी है कि कुछ काज आपके पास और राइटिंग के आए हैं वो तरह शेयर करें यह जो साब है, इनमें यह जो डॉज नहीं है, फ्रॉड नहीं है, बात बड़ी क्लियर करते हैं लेबर हैपी लेबर डे वाले अब जी नाम जो भी है इनमें फ्रॉड नहीं है, और जो काम इनों स्टार्ट करना है उसको उनकी सिनिश इक बहुत अची है, जब तक सिनिशिंग नहीं होगी और स्थेक्शन नहीं होती, यह नहीं है काम छोड़ कर से लेजांगी जो अपने क्लोजिंग पे पूरा ही ध्यान दें, पॉइंट तो जए ही दें, लेकर एंड पे ज़रूर दें, क्लोजिंग चेक करें और इनकी ये चीज एक और आला जीज चीज है कि ये साथ किसी साथ मिस्पहेव एड के कोर्स में नहीं है, इनकी परस्नेल्टी में नहीं है, कि मिस्पहेव करेंगे, उन्पिल अनलैस कि बहुत ज़्यादा कुई नहीं हो जाए कुछीज एक स्क्रीम पे चलीगा है और अगर कि अनला अफ सड़न डिसीन करना पड़े तो उनकी ये माइ एक्सपाइट हैं और कोई नहीं आया अभी सिप आपके तास्क है आपने परफॉर्म करना है और इतना एको रेट आएगा कि उसके बाद फिर उसमें खलक की कोछ चांस आई है और ये किसी चीज पर अपने आपक अना का मस्वानी बनाते हैं अगर मैं उनको बताता हूं न कि आप में ये खलक चीज है तो मान जाएंगे एक पियन बता देसा है कि आप में ये सार ये चीज आपे हैं तो ये लिए कि आप कौन है मुझे बताने वाले वो देखें कि बहुत सोचेंगे और से ठीक बात की है उसे अनीमेर्ट परेंगे एक और ये चीज दिनकी कि अपर टॉप सिर्ट डिसकस में करते। घिए, मेरी मा मेरी जनक्त है, मेरी मा मेरी जनक्त हैं ये मनेजमेंट बहुत अच्छी करते हैं मैनेजमेंट कोई शक नहीं हैं लेकिन ये चीज होती है कि एस from लोगों को बता द पाकिस्तान इसमें इनका फूचर ब्राइट रहेगा एक चीज लेकिन प्रेजन अच्छा नहीं है इनका फूचर बाइट आ मी पुछी नहीं जो इनका खाशियान जो इनका बर्णे जो एक नाहीं है एक आप मेरे पस कोई वही आती है वही कहस्रा कर दो ओक है मसला यह ऐ कि मैं बता सकता हूँ कि इनका मेंटरैश्टी यह है और इनकी प्रैसर यह गाड़ी यह जारी है तो ये बिजनेस कर सकते हैं ये वाली परसे हैं नहीं कर सकते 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 हैं ये नहीं कर सकते हैं ये नहीं कर सकते हैं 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 नहीं कर सकत तो हमें तो हम्तिभी ज़ी ज़्यादा आरी है नेक्स्ट परसन ज़र एडुकेशन इजार देट ज़र एडुकेशन इज़ अगर क्या इज़ा पखनी अगर दी आरी डबर अड्रेस भी लिखा हो रहा यह इनकी मैंनेज्मेंट का इश्यू है जिसे मैंस पुआड़ कोई काम जिब करें, रुनको प्रप्र मैंनिज करके किया करें आई लेगे इनका इनका के लागता है जुकि यह भी अजाएं के अब करना होता है और रुपकर कर लेंगी ना पर फार्म करना थाँ होगा तुसी वीज जीए हम सबकी बडी प्राबलम है, हम सबको चीजें करने का शॉक है हम उसके और लिए महिनत करना नी चाहते हैं, हम एफर्ट नी करना चाहते हैं एस, डिसिजेजन आपका रुट लेइंगे जब आपका होमवक भी पूरा होगा Quick decisions without homework बड़ी ही dangerous चीज होती है You can never plan the future by the past इनका मसला है यह जब आप सरण कोई काम करते हैं तो काम काम और सोच से जादा इसमें खलतना हो जाए उने जे कोई बाद में एक दफालतोगा दूसरी तफार तीस दफार खीज़ाएगा और Compromising है आपकी mistake है Compromising और अच्छी बात इनकी यह है कि इनको आपके तरीख करवाने का शाउब नहीं है नहीं है? नहीं है चले Next time इस personality की कोई तारीश नहीं करें आच्छा बस आपके शाउब नहीं करें नहीं करें नहीं है अग्ली नाइन के इसे हैं लोगों में बस एसास नहीं होता इनका काम यह जो है ना यह तो बहुत दुखी इंसान है जो दिये नहीं इनकी सबसे ची बात जी है कि रस लेशनेचर है अच्छा Strucker-carrier-carrier-carrier-carrier-car जिकर चर आजाते हैं और यह management-bathleen कर लेते हैं मिशर्थे के ये फ्री हों तो अपको पी ना लिटरली इस वो चछतीस कार्ट पर क्याते हैं बाइदवे अच्छी जो है वो एक घंटा एक लाइन किसी की लिख्यूई पर गुजारते हैं ये जो हम सास्पावग किसा ज्यास्थी कह रहे है ना बट सर अब आपको पता है न व दो और गुमें कट के दो इंतिज़ार में ये प्री बात है किसी पर ट्रस्ट जल्दी नहीं करते हैं अगर कर भी लें तो फिर भी नहीं करते हैं अच्छा आपको ये पता चलता है मेल है की फीमेल है राइटिंग से बहुत कि तरह चल जाता है लेगिन बताने वाली बाते ह कि इसके एपने सुननाना चाहता है, आप और मारे माइनस पॉइंट की पर जब जाता है। ये इनकी जल्दी एंकी तरिस्वेक्शन नहीं होती और ये इसके बाद भी हजोट में रहती हैं, नहीं रहाना झाले का लिए जब कार लाग्रणा हो जाए। जो जरा सा सर दुगा फिर वही पराना दर्दुगा वही प्राना दर्दुगा तो जिते गोंड़ो की दन्दे गया दारी है यह इन की जो है ना यह काम दिलिवर प्रॉपर नहीं का सकते हैं सोचते हैं प्लैनिंग को दब दस करेंगे जब फील्ड में काम करेंगे तो नहीं इसलिए फील्ड में नहीं काम करना चाहिए इनका काम करें कि दूसरों को बेद बताएं खुद फील बेना उतरें क्योंकि बेडा गरक कर देंगे खुद इनकी जबाव उस जिन्दी की तेमिल की नपूछ जो हास्तों के दूप में तब कर गया इस इतने दुखी क्यों है सारे के सारे बुट पूरे अशार लिख दिये एक लाइन में लिख दे से माई नेम इस डिस अच्छा इनका ये है कि जिस बात पर इस बात पर अच्छा कर लिया डट गया तो जब तक खश्म नहीं होगा तब तक ये फ़्लाप नहीं होगे इसे लोग होते हैं अगर काम्याबी के रस्ते में रस्ता ठीक मेलेगा ना तो वो तो चलते उनका काम पर चलते रहना उस लाइन पर आगए तो वो उधर पहुंच गया गोल आचीव कर लेंगे और अगर फुदान खाता स्लिप हुए तो उस आरे पर स्लिप के हो जाएंगे तो ने जरत ठीक छोड़ना कोई नहीं उनको एक हसा से बूसरा टैक पर जाने के लिए उस वरता इनका इशू आता है और जब ये एक होवर कर लेते हैं तो उसके बाद बिजिवर करनाने के लिए कोई शू नहीं और एक हसा तक अफंशिव भी है ये आखरी है जिस चक्स त तो उसके बूल्ड होगी वह तुम्हें सच्छी महबबत होगी वह तुम्हें सदूल और नजाइस कामें से रोकेगा ठीक है अच्छा है बोल्ड हैं लिबरल बोल्ड लिबरल और यह ऐसे लोग होते हैं जो इनको अगर आप इसके सफर कर रहे हैं और अगर आप इसके सफर कर रहे हैं और अगर आप इसके सफर करने के कोशी करता है तो उदर किया नहीं करते हैं तो उदर किया नहीं करते हैं तो उदर किया नहीं इन में यह नहीं है, को कहा है ठीक है आप बिलकुल ठीक है, आप बिलकुल थे कह रहे हैं, मैरे पस टाइम नहीं कि मैं आप से उज्जिए हुँ, मैरा आप में अबजेक्टिव करना चाहता हूं। भी इन के अच्छी बात है, और यह अच्छी बात है। और यह उज्जेफ वालिटी जो है। जए मुझे फादर वाले में लाइन, जए अपुदेर में बाते हैं। और यह क्वालिटी जो निया है तूसरों से नाउज दिने वाली वो इसाइट जाई है अचै आसिर पाई युकिए अब आपको अविसली और अफ तंग करते रहेंगे कि प्रोग्राम पर आएए ज़रा थोड़ा सा गाइड करेंगे और नेक्स ताइम हम अपने वियूर्स के भी काफी जादा आपके साथ लिखी भी राइटिंग चेयर करेंगे हम उने जरूर कहेंगे कि यह बता दें कि अपने प्रोफेशन या किसी ऐसी चीज के बारे में कोई ऐसा सवाल है जो बहुत उनको बादर कर रहे है तो वह बता दे ताकि थोड़ा स्पेसिफिक हो जाएगा अच्छी है जो है जिसमें थोड़ा सा त्रीका के जोगा आप मुझे क्या पूशना चाहते हैं मुझे बताया जाएगा फिर मैं आपको संटेंस दोता हूंगा या जो यह लिख कर दें तो पर इस तरह तरह यह तो आप आगे नसे आया आप इस बता दी तो आपके पूशन आपने लेख दिया मैंने जर्ण सेन समबश हो सकता है यह जो चाही नहीं होगी जो मैंने बताया एग आप कुछ और कुछ और कुछ नहीं नहीं लिख दी और पिर उसके पहले को से बेज़ेगा मुझे वर्टसप कर दे और फेर उसके बाद मैं इसम जर्स बता हूंगा कि इसको आप बालपेंट से लिखें, बालपेंट से लिखेंगे और मेरे पास रेजिए और फिर उसमें वार्सरों से लिखेंगे. Wonderful, thank you so much, Arsipai. God bless you always. And viewers, हम जाएंगे break की तरफ, break के बात सौरण वापस आएंगे. और फिर international labor day से related बात चीज़ करेंगे. Welcome back from the break viewers. आज हम बात कर रहे हैं international labor day के हवाले से 1st में को, I think 1891 से ये दिन मनाया जा रहा है on a regular basis. आज इस साल की जो थीम है वो ये है कि बच्चों को फील्ड में काम नहीं करना चाहिए, उनको अपने ख्वाबों पे काम करना चाहिए. या हमें के उनको खेतों में और दुकानों में labor के तौर पे job नहीं करनी चाहिए, बलके उनको अपने future को बिल्ड करना चाहिए, अपने ख्वाब पूरे करने चाहिए. और यह हर इंसान का बनियादी हक होता है. आज इस दिन के हवाले पे बात करने के लिए हमें जॉइन किया है खालिक महमूद साहब ने, अससलाम अलेकूम. आप लेबर अक्टिविस्ट है, और उमे लेला ने भी हमें जॉइन किया, अससलाम अलेकूम. वालेकूम. शीज़ और यूमन राइस अक्टिविस्ट और लेबर अक्टिविस्ट. और नियाद खान ने हमें जॉइन किया है, चैनल सेक्टेरी प्रोग्रेसिव लेबर फेडरेशन पाकिस्टान. अससलाम अलेकूम नियाद भाई. वालेकूम. सबसे पहले तो, आज के दिन की अगर हम हिस्ट आज करते हैं हैं सबसलागे वालेकूम. तॉस यूजूम से जो वरकिंग हावर थे वरकिंग हावर्ष की डिमाग थी. कि हमसे 8जवें अच्छिए चाहिए हमें 8 गहन्ट एपनी था फेमली के लिए चाहिए और 8 गहन्टे हमें कर ने के लिए चाहिए यह द गून्यादी ड वो कवानी नहीं थे उस तरह से तो यह अवराल एक तहरीक थी लेकिन जो इसकी बन्याद थी वो वर्किंग आवर्स ठीक करने के हमाले से थी फिर इस में मजदूर शहीदी हुए जब उन्होंने वैली निकाली यह जो सुर्ख निशान है मजदूरों का आज भी यह बन्यादी जब तहरीक बड़ी तो फिर पूरी दुनिया में इस पर बात हुई और फिर जैसे अब ने बताया कि 1891 से इसको मनाय जाना शुरू किया थी इस दिन को यह मुक्तिसर तारीख है उसकी लेकिन अगर हम देखें तो जो उसक्त हलाद थे 1886 में मजदूरों के हमें बहुत सारे मेहनत करशनी है जो बारा गहंटे से कम काम करता है जब आप बारा गहंटे काम करके भी और आपकी वेजिस आपको इतनी ना मिलें कि आप एक अच्छी बेहतर जिंदगी गुजार सकें तो घर जाके जो मजदूर के कोई जिन हालात कर सामना करना पड़ता है जो वो फेस करत अपनी पूर जिन्दगी में तो हम अकसर जब मज़ूरों से मिलते हैं चुंकर हमारा काम यही है तो हम देखते हैं कोई फरक नहीं है पाकिस्तान के आज के आज के हालात में और उसको जो मज़दूरों के हालात थे इस प Demon Duo पाकिस्टान में आज का दिन मांना रहे हैं सारी इस इंसान के पास कोई वर्कर काम कर रहा है, उसको भी तो इस चीज का ख्याल करना है, जिस दिन कोई चेक करने के लिए आया अथॉरिटी उस तन सीबे होका है उसके पाद वापिस, मुझे हैरत इस पास की होती है कि इंसान ने क्या सुकून की नीम खुद नहीं सोना होता, आ मुझे एक दिन एक मसूर ने का के बाजी, हम तो अपने पैसे मांग रहे थे, बाई से, कोई खरास तो नहीं मांग रहे थे, अपनी मेहनत के अपने खुन कसीने के पैसे मांग रहे थे, तो वो इस तरह से हमें पैसे देते हैं और देते ही नहीं और रख लेते हैं पैसे, फ पागसान भी शामिल है, तो सिचुएशन ऐसी ही है. अगर हम औरतों को इसमें देखें, और इस पूरे कॉंटेक्स में जब हम रेवर की बात करते हैं, तो औरतों की सूरते हाल तो ज्यादा इसमें खराफ है. एक जैसे काम कि अगर मट्स पैंसे टुपए उसको मिल रहे हैं, तो औरतों को उसी काम के 35 रुपए मिलते हैं, और अगर वो आठ खेंटे काम करती है, तो इसको 35 रुपए मिलते हैं, तो जो गेंडर वेज़ वेरियेशन गप जो हम कहते हैं, वो अगरतों में बहुत जात है और बढ़ता जा रहा है, और इसके साथ साथ फिर हमें यह भी और यह जो गेंडर वेज का जो है, यह पुरी दुनिया में है, पाकिस्तान इसलिए हमें नजर आता है कि उनके पाकिस्तान एक अंडर डिवेलप कंट्री है, और पाकिस्तान के मिसाल कुछ और हैं, हम डिवेलप कंट्री के साथ इसका मौलसा नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम सा वो अभी भी 23 तीज़ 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 पर बिलो है। हालाएं कि हमारे इंटरनाशनल कमिटमेंट्मेंट्स हमें कहरें ही हैं, जो हमें बावर करवा रही हैं, को कम से कम 43 तीज़ तक होना चाहिए। अब इसके लिए क्या किया जाएं, कैसे सारे एक्दमाद किया जाएं, सोच की तब्दीली बहुत दुरूरी है। लॉस का होना, उसकी इंप्लिमेंटेशन होना, उसका तलाक होना। और फिर हमें आदत पढ़े के हम जहां पे काम कर रहे हैं, वहां पर हम उन सारे चीज़ों को देखें के एक कॉंट्रेक्शल बेसिस के उपर जो हमारा महाईदा हो रहा है, वो लिख़त पड़त में हो रहा हैं। तो यह चीज़ें हम इसे बहुत पीछे हैं। मुझे नहीं पता इसमें कितना अर्सा लगेगा लेकिन कोशिश हैं जरूर इसमें हो रही हैं लेकिन हमें मुद्टफिक होके इस पे आगे बढ़ना पड़ेगा अच्छी गुफ्टगु होगी डायलॉग होका तो लोग सोचेगे ना अप देखे कि कोई चीज सोचल मीडिया पर वायरल हो जाती है तो उसके बाद कर रहे होते हैं बिल्कुर्ट हर घर में हर बंद बंच कम एक राद बो लोग तो उसके बार में बात कर ही रहे होते हैं तो बात ये बात करना ज़रूरी है दिवर्स हम अभी बैठके कोई म्यूजिक और भी हाँ भी कर सकते हैं मतलब उससे चाहिद जादा रूरेटिंग आएगी प्रोग्राम की लेकिन मसला यह है कि अगर हम अपने मेजर ग्रास रूट लेवल के मसायल को हल नहीं करेंगे तो फिर उन नाजबानों का क्या फाइदा है जो सिरफ आप देख रहे हैं लेकिन अपने घर में आपके खुशाली नहीं है हमारा यह है कि हर बंदे के घर में खुशाली आए हर इंसान के सर पे चाथो पहनने के कपड़े हो अपने बच्चों की तादीम के पे सके अपनी हॉस्पिटल के बिल्स को पे सके बल्किए उसके ऑस्पिटल के बिल्स पे किये जाए उसके एंप्लोरिश तो यह है और एक इसमें इंपॉर्टन बाज है कि जमूरी मुल्के अंदर सोशल जस्टिस का प्रवेल करना बहुत लास्मी है पर इसमें सरफ होकुमतों की जम्मदारी नहीं रहती है इसमें सिटिजन्स की भी दिल्कों अवाम की भी जम्मदारी होती है कि सोशल जस्टिस को देखते हुए अपने सारे संद्गी के तौर तरीके इसमें देखे हैं अच्छा वो बिसनसेज हैं चाहे वो आपके घरेलू हलात हैं या जैसे भी सलसला है हमेह स्मय पैस्ते हैं अपनी के आपके के पाकीस्तान में वो किमती एदादेश drivers के मताबग और यैलो प्रशमार के मताबक 7 करोड मजदूर हैं. जो खुशाली आनी हैं लेबर में वो आनी हैं उनकी तन्हों में अजाफे से, उनको सोशल स्कोर्टी मिले, उनको EOBI मिले. सोशल स्कोर्टी में अलाज मालजा और बचों की तालीम होगी और EOBI में उनके बुड़ापे की फिंशन होगी और दीगर वर्कर वेल्कर बोर्ड के ताहर जो सो उल्पे हैं मगर रिजिस्टर्ट जो वर्कर हैं साथ करोड में से सेरो 28 लाख सोशल स्कोर्टी में पूरे पाकिस्तान में रिजिस्टर्ट है ठीक है सर आपकी बात से बुड़ाने गवर्मन्ट वारी बात की नहीं पर छोटी से एक बात करना जबी अगर कंपनीज जो हैं वह अपने अपने वर्कर को इसके इसिरिटी प्रवाइड करते हैं तो जो लोग अपने घर में किसी वर्कर को रखते हैं वह पिर उसकी मेडिकल का और उसके बच्चों के पारीं की जम्यदारी क्यूं नहीं लेते और फिर एक इंचान अगर आपके पस 40 साल काम करके जाता है या 30 साल काम करके जाता है तो फिर उस इंसान के बुराप्र में उसका साथ को नहीं दिया जाता है। थे कि पेसफिक साथ कर रहे हैं तो वो फैक्टरी है और फैक्टरी वर्कर को सोचल स्कोर्टी अलाज मालचार और ऑई योबियाई बुरापते की पिंशन मिलनी चाहिए चाहे वो कोई भार है, चाहे वो कोई सेक्टरिय है, चाहे वो कोई संती या तिजारती अदारा है उसमें ये सूलत हर वर्कर का बन्यादिया क्या है ये कनून तो 1934 का बना हुआ है मगर उसके बतकिस्मिती से अभी तक अमल दरामन नहीं हो रहा और जब तक अमल दरामन नहीं होगा, कवानी इन पे उस वक्त तक मजदूरों के अलाथ यहीं रहेंगे अच्छा इसमें एक में अदाफा करना चाहरा हूँ ये मजूदा हुम्मत में चार-पांच महीने पहले एक लेबर पालीसी अलाउस की ये पंजाब के अवाले से, उसमें नहीं ने एक मुस्बत जो बात किया है कि हम लीविंग वेज की तरफ जाएंगे लीविंग वेज, लीविंग वेज, लीविंग वेज का मतलब है कि एक वर्कर का तख्मीना लगा जाएगा कि उसको गजारे के लिविंग वेज, लीविंग वेज, पैंटीस हजार से, चालीस हजार है पाकिस्तान में अगर ये अक्तामात, ये अक्तामात अठा लेती है, तो ये पाकिस्तान में मजदूरों के खुशाली का सबब बनेगा और चाइड लेबर का खुद खात्मा हो जाएगा अच्छा, अब आज की थीम, ये ये थीम पर आजा आते हैं, इस आज की थीम से रिलेटेड आप क्या कहना जाएगा लेखें, पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा मसला है मतलब ये थीम बनी, ये थीम की दरूरत क्यों पड़ी हो जो इस पासे हैरत होती है एक बन्यादी वज़ा है पाकिस्तान में जो चाइड लेबर हमें नजर आती है, उसकी बन्यादी वज़ा है के मुझदूरों को उनके हकूप नहीं मिलते है माँ-बाप जो काम करते हैं, उनको अगर वो पूरे राइट्स नहीं मिलेंगे, तो पच्छा आटोमेटिकली जाएगा चाइड लेबर की तरफ एक और पाकिस्तान में हमारे आइन में 25A एक शिक है, जिसके मताबिक 5-16 साल की उमर के तमाम बच्चों को स्टेट की रिस्पॉंसिबिलिटी है कि वो कमपल्सरी फ्री एजुकेशन दे, अब हमने अपने आइन में लिख दिया है, लेकिन हम उस पे अमल दरामत करने के लिए रिसूर्स नहीं अलोकेट करते हैं, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, ये कंट्राडिक्शन्स हैं हमारी स्टेट के लिए जो देंगे वो नहीं है, और तीसरा हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है, उसको भी देखने की जरूता है, इसी बात ये के व्यूर्स बड़ी दपा माबाब बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, लेकिन स्कूल में या तो बच्चा इतना बुली हो रहा होता है या उसके व्यूर्स ब्रियालिटीज है हमारी सुसाइड़ी की, हम जितना भी डिनाय करना चाहें, मैंने बड़े बच्चों से जो दो तीन साल से कहीं जॉब कर रहे थे, उनकी जॉब तो चुड़वा दी उनके माबाप में इस दर से कि भी लेबर लॉग आगे हम लोग करता है, तो फिर उससे भी बड़ा एक बेनेफिट होगा, अचा यहाँ पर हमें ब्रेक की तरफ रहने हैं, ब्रेक के बापर आपके आएगे तो आपकी राये की बहुत इंपोर्टन ते हैं इस चाहिए, बसे रिलेटी ते हैं और अब हमें करना क्या चाहिए, सुसाइटी क के तोर पे और एक लाज़े स्केल पे ब्रेक के बाद। के प्रोग्रेस कहा तक पहुंची है, वक्त कम और मुकाबला सक्त होता है, बिल्कुल बस फाइने टच रहे हैं इसके, यह पूरी फैमली बन गी है, यह अगे फैमली है, एक इसके पीछे है, यह तो जनरेशन तो जनरेशन चल दिया है, तो यह फील में काम कर रहे हैं, तो ह क्या करें? हाउस ओल्ड जो हमारी इस वक्त लोगों का, जो हमारा तकमीना है, छे के करीब लोग एक खांदान में हैं, और जिनकी आमदनी जो है, पंदरह हजार से लेके बाईस हजार तक महाना है, तो आप अधादा लगा सकते हैं कि वो गुर्बत उनके घरों में कितनी होगी, तो मै तो घर की आमदनी है, उसको इंक्रीज नहीं वहाँ पे होगी, तो तब तर ये चाइज लेबर का इशू अड्रेक्स नहीं होता है, इस बजा से बच्चों को जो घर के बच्चे हैं, वो एक लेवल तक स्फूल जाते हैं, उसके बाद वो हुनर सीखने के लिए, या तो वर या फ्रीज में भेजिया जाता है, या करीब यूनुट्स में भेजिया जाता है, या लडगियों को भी घर एलू दस्तकारी में शामल कर लिया जाता हैं. मुझे यही तो प्रॉब्लम है, मुझे जो चीज बहुत जागा बौदर करती है घरों में तो लोग जा के चैख नहीं करते हैं कि हैंके घर में कोई बच्ची काम करी है के नहीं चोटा सा कोई लड़का काम कर रहा है के नहीं इसी तरह वर्क्शॉप्स के अंदर जा के स्पिसिपिकली नहीं चेक करते हैं प्रैक्ट्रियों में मिलों में ऐसी जगाओं में तो रेड हुई जाके चेक किया उनको रेपरमाइड किया गया जो भी सदाय हो दी गई और बात खातम होगी मसला यह है कि पता कैसा चले अब मुझे पता हैं यह भी तो दी समझ आती है कि किदर दे रहें किसको बताएं आप इनको भी जाकर रेपरमाइड करते हैं तो वह पर बच्चे को जादा दे रंदर अंदर छुपा कर रखते हैं ताके नजर नहीं थे अब इससे पहले तो हम बात करते हैं कि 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 डुमें अब इसके बात भी हुआ है कि जो घरेलों जाके अपने सविसें से रहते हैं वह भी वर्क अजर जा रखते हैं यह चीजे तो अब आने शुरू हुए है अब इसके जो कवानी है इसके तिलाग से अब तक नहीं होगा तब तक तो आपको यह जा आएगी लिकिन इसमें आप आपके एक civil हवाले से जे सिटीजन्शिक के हवाले से जो हम सब का राइट बनता है वो जूरूर यह बनता है कि अगर हम देख रहे हैं कि ज़िज कम उमर के बच्चे लोगों की घरों में काम कर रहे है तो उसकी जूरूर हम इस इसलाग करें अगर हम सोसाइटीज में रहते कि 15 साल से कम उमर के बच्चों की घरेलु मलाजमीन के तौर पे उनकी मुमानियत है और आपसे परहेज करें और 15 से 18 साल के जो बच्चे हैं उन पे आप ज्यादा अगर वो काम कर भी रहें तो उस पे पुछ जादा रहनी के लाइक काम गो करें घरों में अगर रह भी रहें का कोई ज्यादा जिसना एक हमारा जो कानून है वो हज़िडर्स वर्क के हावाले से बात करता है तो वह वैसे वह काम ना कर रहे हो तो यह मैंने कई सिसाइटिस में देखा है कि नोटिफिकेशन्स आने शुरू हो गए तो मुझे लगता है कि सिटिजन इस वास्ट प्र्रेम् और वो गंडा क्यारा गा उठाने का जिसके डबल साइस का होगा जैसे चोटे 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 गांपल्स दे रही हो पी जोगन एक और पी मेरे बैने एक रिसर्च हम लगों ने की ती जिसमें में यह चीजे नजर आई कि कुछ हरसे में यह बहुत हमें यह इन्फलक्स नजर कर्दा लिया हुए और कर्दा मामूल है 5,000 10,000 8,000 जिसकी वज़ासे वो कर्दा यह एक माफिय के गरूप है जो बच्चों को उनको शेहरों ने लेकर आता है और वो बकाईदा बच्चों की वो 5000 6000 चे बिच्चों को रुखाया जाता है तीन मीने के लिए छे मिने के लिए 1 साल के लिए और जब वो करदा फतम हो जाता है तो बच्चों को वापस या घरों में दे रहेते हैं या किसी और जगा पे उनको मुंत्किल कर दिया जाता है तो ये एक पूरा एक विडन जो गैंग है या मैं समझेंगी माफिया है जो काम कर रहे है और अगें इसकी वज़ा ज अकेले हा अकेले हैं मेरे मामु थे यहां मामु का बादार आप तो नहीं है कारसेट इंडर्स्टी में 12 साल की अमर से मैंने काम शुरू किया था तो उसकी वज़ा क्या थी और अगर बच्चों के काम करने की बिन्यादी वज़ा गुर्वत है दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार माँ अपने बच्चे से करती है हमने देखना यह है कि वो माँ क्यों मजबूर है बच्चे को सुकूल की बजाए काम पे बेजे उसकी वज़ा गुर्बत है जब यहां लिविंग बेज होगी जब मजदूर खुशाल होगा तो वो अपने बच्चों को काम पे बेजेने की बजाए सुकूलों में बेजे़ा क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि किसी वो कहते है ना कि एक बच्चा चलो काम पे लाग जाएगा तो बच्चे बाकी जो है वो चालीम हासिए मैंने बहुत से यंग लोग देखे हैं मैं बेरे पास भी जब कोई इंटर्व्यू देने के लिए कोई लड़की आई जाब के लिए या काम पे तो पूछा मैंने का आपकी तो उमर बहुत काम है आपके सिर्फ 20-20 साल के हो या 18-19 साल के हो क्योंकि 18 साल से काम उमर के मैं इंटर्व्यू भी नी करती है तो अगर मैं जब भी मैं बात करती हूं हमेशा ये वो बच्चे होते हैं जो पिछ्वे 6-8 साल से काम कर रहे होते हैं मैंने का आपके तो कोई काम का एक्स्पीडिंस नी होगा हर 21-18 साल का बंदा गुंकर चे साल से आग साल से काम करें क्यों वो भाइबाने को स्कूल बेजना तो अमने अब बाने का कि अगर मैं जॉब कर लूँगा या मैं कर लोगी तो कमस्तां भाइब स्कूल चले जाए अच्छे देखें जब हम यह सोचते नहीं करना का चाहिए तो इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान में जो लेवर फोर्स है वो है कहां जैसे तक्रीबन साथ करोड के करीव लेवर फोर्स है उसमें से तक्रीबन 38 फीसद जो है वह हमारी अगरिकल्चर सेक्टर में यह 45 फीसद 35 पर अब ड्रॉप होके 38 फीसद होगी तक्रीबन 38 फीसद हमारी लेवर फोर्स सर्विस्स सेक्टर में और 24 फीसद जो है वो इंडस informal है इन्फॉरमल का मतलब यह है कि उन पे लेबर लॉज की इंपलिमेंटेशन नहीं होती या उनके लेबर लॉज है यह ने अब जो करने वाला काम है वह यह है कि हमारे हकूमत को यह सोचना चाहिए कि अगर हमने पाकिसान में आम लोग है ना यह साथ करोड कौन है यह पाकिस्तान की पापुलेशन के वो लोग हैं जो घरों को चला रहे हैं तो अगर हमने पाकिस्तान की अबादी के वो खुश्छाल करना है तो इन लोगों पर तबज्जो देनी पड़ेगी और जो लोग लेबर लॉस के अंडर नहीं आते हैं उनके लिए सबसे पहले तो लेबर लॉस बनने की बेशा फिर हमारे हकूमतों की प्रियोर्टी का बड़ तो उस इंडर्टी में जो वर्कर्स का आम करते हैं उन पर नहीं सोचा जाता है अच्छा खालिट सब्सक्राइब करती हूँ उनको फसिलिटी इसलिए ही दी जाती है ताके वो अपने लेबर के हालात पर लेगे अगर्वर्मेंट का अब्जेक्टिव यही होता है या स्टे कई च्छास मिण उनको यॉर्फिन यूनियन की तरसते जी एसबी पी प्लस का स्टेट recall that means के पाकिस्तान suffered हैं वह यॉपिन यूनियन एं जासकती है यह यॉपिन यूनियन के साथ ऐसा मओधा जिसे पाक्तान की इंडी को फरोग करना चाहिए और यहां के मज़ुणों को फ बहुत बड़ा प्राब्लम है जो पाकिस्तान की हुकुमते कोई प्राइविटीज होनी चाहिए कि यहां पर लेबर पॉलिसी भी आ जाती है लेबर लॉज भी है देशक 20% के करीब उसका मजदूर कवर होते हैं लेकिन उनके लिए इंप्लिमेंटेशन मेकनिजम इतना वीक है ना वार यहां प्रॉपर लेबर इंस्ट्शन हैं फाकिस्तान का हर पचीसवा मजदूर किसी ना किसी हेल्ट इंसेफ्टी के इस्चूस को सामना करना पड़ता है जब यह इंड़स्ट्री की सुरूते हाल हो तो बाकि जो इन्फॉर्मल सेक्टर हैं जहां कोई लेबर इंस् उसको हर वक्त प्रावर्टी पे रखना बड़ता है यहां पे हम ब्रेक की तरफ चाहेंगे वापिस आएंगे तो उमेलेला से और न्याज भाई से हम यह जानेंगे कि उनकी राय में हमें क्या करना चाहिए ब्रेक के बात अब हम किचन में आ गए हैं और किचन में आते हैं तो यह जानना बड़ा जरूरी होता है कि खाने का स्टाइस क्या है तो किन हमारी दोनों डिशिफ रेडी हो चुकी है चौकलेट चिप कुकी जो वो है ट्राइपल वो भी रड़ी है उसके इलावा जो अफ्कानी प्लावर जो भी रड़ी उसको राइते है और सेलिट के साथ मैंने सब किया अब यूएस अदकोरस हमने आगे भी बढ़ना है और हमने जाय भाई के एंग बिजी चेक करना है कि क्या सिचुएशन है और कहां तक हमारा काम दन हुआ है और पीछे भी नजरा है तो यह दिख शेख दू यह दिखाने के लिए और यूएस इस सिस्टम को चेंज करने के लिए और हालात को बहतर करने के लिए हमारा फर्द है कि हम अपने एफर्ट पूरे करें यह देखिए बहुत ही फुप्शूरत अर बड़ी आपने डीटेल में बनाया है इतने शॉट टाइमने लिए लगदी कुछ इस आपते ही करने के लिए अगर आज हम शूरू करें तो अगर पचास सारों में इस सिचिएन हमारे कंट्रोल में आएगी मेरा ऐसा मानने इस तर इस ते इस ब्स्टे जब और जब जहाए बजूरूं का जो सबसे इंपॉर्टन जबास हम जहां पे करें हमें यह समझ इंडिस्ट्री आगे बढ़ सकती है ना हमारी एकॉनमी बढ़ सकती है तो UDP के इतना कॉंट्रिपूशन आ रहा है इन मजदूरों की वजह से आ रहा है तो हमें मजदूरों को उनकी वेलफर के लिए सोचने की बहुत अशर जुरूवत है और जहां पर प्राइटी जेंडरेस के अटारा से वीस वालों से लेबर इसुस पर काम करी हूं मैंने यह देखा तो इसको अप फाइफ प्राइटीज में होना चाहिए उसके साथा हमें जुरूवत है कि हम अपनी जो लेबर की इंप्लिमेंटेशन है उसको सामने रखते हूए कंप्लाइंस का मैकनिजम है उसक वर्कपोस को इंक्रीस करें और उसके अंदर मजीद रिफॉर्म ले करें। अज़र्स्मी शुबह की फिवत रॉर्स्मी शुबह और रिजिस्ट्रीशन के प्रोसस को किया जा है। और उनिवर्सल सोचल स्रिक्योर्टी का मैगनिम्स को इंटेडूस कर वाया जा है। ठी, आपके आपके हमारे नजर में भी यह है कि गोर्मेंट ने जैसे एलाम किया है लेबर पर लिटी में, कि हम लीविंग वेज की तरस नहींगे, तो मुझदूरों के खुशाली ता भी होगी जब उनकी तन्हुआएं बढ़ांगे, भक्तियों, कारखाने हों, तजार्ती अ पास आजाए और उनको सोशल स्कूर्टी कार्ड मिल जाए, ईयो बी एई कार्ड मिल जाए, तो यह उनकी खुशाहली का सबब बनेगा, यहां तक सरकारी मलाजमीन का तलक है, तो आज भी बेशमार सरकारी अदारों में डेली वेजित और कंट्रेक्ट की भरमार है, उसको ख आएगा तो फिर खुशाली होगी मजदूरों में, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही आपने का, क्योंकि यूज होता है कि जो कॉंट्रेक्ट लोकर होता ना उसको ना मेडिकल मिलता है, उसको बहुत सी ऐसी चीज़े नहीं प्रवाइड की जाती, तो बाकी सब लोगों के तो बजट आने बाला है, हमारी हकूमत को चाहिए कि सिर्फ सरकारी मुलास्मों की तनसाओं में इदाफा ना करें, बलकि सारे जो हमारे वर्क फोर्स हैं, उसकी मिनिमम बेच को लिविंग बेच की तरफ जाना चाहिए, और मुदूरों का मुटालबा तो तैंटी से तानी स बढ़ा सकते हैं, इसमें एक मुनासिर अदाफा होना चाहिए, जिससे मुदूरों को इसास हो कि हाँ, हमारी हुकूमत कुछ हमारा ख्याल करी, यह नहीं है कि हजार, दो हजार, तीन हजार रपा बढ़ा दें, जिसनी महणाई बढ़ गई है, उस तनासर से मुदूरों की त करने वाले सरकारी अदारें, उन से जरत तबज्जो दी जाए, यही बात है, अगर यह हम कर सके गें, तो शायद कुछ मुदूरों के हालात बेहतर होने की तरफ चाह सकते हैं, आप लोगों की भी बहुत मस्रूसियत होती है, लेकिन आप पाकिसन टेलिविशन नेटवर्क क बाकिस सब अपना अपना हिस्ता करेंगे, NGOs, activists सब अपना अपना काम कर रहे हैं, आप क्या काम कर रहे हैं, यह बहुत स्यादा मैटर करता है, आपके घर में कुई वर्कर है, या आप अपने इस पिस देख रहे हैं, कि किसी अपने घर में आठ साल, नौ साल, छी साल के कोई इन सब चीजों से रेलेटेड फ्रीज अवेनस आपको भी होनी चाहिए, और फिर आपको कम्प्लेंट ही करना चाहिए, और अपको लॉज को प्रॉपर तरीके से इंप्रिमेंट करना चाहिए, थैंक्यू सो मच, आपका मैजबीन, बहुत बहुत शुक्रिया साइब आपका बहुत खुबसूरत आपने बेंटिंग बनाई, आज की बेंटिंग मनास्पक से पर्फिक्ट, थैंक्यू, और आपनों का दिशा शुक्त, यूज जाते जाते, एक ही बार समेशा कहती हो, आज बहुत ज्यादा अपलाई करती है, अपना तो ख्याल रखेगा, लेकिन अपक तेजादे दिश्वश चुका, ऑकिस्ता जिन दिन दादादे.